नमस्कार, मैं shobha akshar आप सबका दि संडे पोस्ट के यूट्यूब चैनल पर स्वागत करती हूँ। मित्रों, इस समय जो देश में सबसे ज्वलंत मुद्दा है वो है CAA, Citizenship Amendment Act, और हिंदी में अगर कहें तो नागरिकता संशोधन कानून, जिसके तहत 31 दिसंबर 2014 से भारत में आए पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान के जो सिख, गौर कीजिएगा, सिख, बौद्ध, हिंदू, ईसाई, जैन व पारसी के समुदाय के लोगों को नागरिकता देने का प्रावधान है। राज्यसभा और लोकसभा में ये बिल पास हो गया था। उसके बाद 14 दिसंबर 2019 को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने इस बिल पर अपनी मोहर लगा दी और सीएबी सिटीजन अमेंडमेंट बिल बन गया CAA यानी कि Citizenship Amendment Act. देश भर में पूर्वोत्तर राज्यों के साथ साथ देश भर में विरोध हो रहा है। सरकार ने इसको लेकर बयानबाजी भी की है और उन्होंने कहा है कि जो विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं उसका एक बड़ा कारण है कि लोग CAA बिल समझ ही नहीं पाए हैं, CAA कानून जो है वो समझ नहीं पाए हैं। तो इसीलिए दि संडे पोस्ट पर मेरे साथ है senior advocate Ehtesham Hashmi sir. Sir, आपका बहुत बहुत स्वागत है the Sunday में।
Thank you.
अ, सर को लगभग 14 वर्षों से अधिक का अ, जो है वो अनुभव है वकालत का, तो मेरे ख्याल से सर CAA को आपने पूरी तरह से समझ लिया होगा।
जी हाँ, मैंने Citizenship Amendment Act पढ़ा है, कॉन्स्टिट्यूशन भी पढ़ा है और जो हमारे सिटीजनशिप के प्रोविजंस इस एक्ट के आने से पहले थे वो भी मैंने पढ़े हुए हैं। इंडियन पासपोर्ट एक्ट भी मैंने पढ़ा है और जो गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ थी जिनके बेस पे सिटीजनशिप किसी को मिलती थी या जिनको डिनाई किया जाता था वो भी सारी मैंने पढ़ी हुई हैं। और जैसा कि आपको पता है कि प्रेसिडेंट ने जब इस बिल को एसेंट दिया अपना, तब ये एक्ट बना, एक्ट के रूप में हमारे सामने आया। हमने उसको सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज भी किया है। <clears throat> और आप सब हमसे बेहतर जानते हैं कि आज तक हिंदुस्तान में ऐसा कोई कानून नहीं बना जिसमें धर्म के आधार पर भेदभाव किया हो गया हो। अभी जैसा कि आपने खुद बताया कि सरकार ये जो कानून लेके आई है इसमें सारे रिलीजन के लोग हैं, लेकिन muslim कम्युनिटी, muslim कम्युनिटी के लोगों को इसमें जगह नहीं दी गई। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि हमारे हिंदुस्तान का जो संविधान है, जो कॉन्स्टिट्यूशन है, कोई भी अगर लॉ, कानून या एक्ट या रूल्स बनते हैं तो वो कॉन्स्टिट्यूशन का वॉयलेशन नहीं कर सकते। ये हमारे प्रियम्बल में भी बात कही गई है। और जो सेकुलर वर्ड है कि no one should be discriminated on the basis of religion, race, caste, sex and place of birth, तो कॉन्स्टिट्यूशन का ये बेसिक स्ट्रक्चर है, इसको आप अमेंड नहीं कर सकते।
ये जो कानून आप लेके आए हैं, पहली चीज़ तो ये आर्टिकल 14, आर्टिकल 15 और जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का प्रियम्बल है और जो कॉन्सेप्ट ऑफ india है उसको वायलेट करता है। दूसरी अहम बात, कोई भी चीज़ जब आती है, कोई भी नया कानून आता है, वो तब आती है जब उसकी ज़रूरत हो। जैसे साइबर क्राइम आया, साइबर रूल्स आए और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट आया, वो इसलिए आया क्योंकि कंप्यूटर के ज़रिए और जो मोबाइल फ़ोन सबके पास आया, इससे एक इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में बूम आया, सबके पास कंप्यूटर और फ़ोन हो गया और फेसबुक, ट्विटर, गूगल, यहाँ पे जो फॉल्स कंटेंट थे उनको रोकने के लिए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट आया। अब सरकार ये एक्ट लेके आई है, तो मैं ये पूछना चाहता हूँ आपके चैनल के माध्यम से देशवासियों से और सरकार से भी कि इस एक्ट आने से पहले भी सरकार के पास बहुत सारे ऐसे प्रोविजंस थे, रूल्स थे और मिनिस्ट्री की गाइडलाइंस थी, जिसमें जो भी हमारे हिंदुस्तान में बाहर से आना चाहता है उसको अगर सरकार चाहे तो वो नागरिकता दे सकती थी या रिफ्यूज़ कर सकती थी। तो फिर इस कानून की ज़रूरत क्यों पड़ी? मे, मेरा ये पर्सनल ओपिनियन है कि शायद वोट बैंक पॉलिटिक्स या फिर पोलराइजेशन की राजनीति, जिसको हम ध्रुवीकरण बोलते हैं, कि ध्रुवीकरण का मतलब तो आप सब जानते हैं कि शेर का डर दिखा के सारी भेड़ों को अपने पिंजड़े में बंद करने का जो एक तरीका रहता है नेताओं का, शायद ये वो तरीका साबित हो सकता है। यही मुझे लगता है कि इस काले कानून आने के पीछे यही कारण है।
अ, सर, आप उन याचिकाकर्ताओं में से शायद पहले याचिकाकर्ता थे जिन्होंने सीए को लेकर याचिका दायर की सुप्रीम कोर्ट में, उसका स्टेटस अब क्या है?
देखिए, दो डेट्स उसमें दो बार हियरिंग हो चुकी है हमारी पिटीशन पे। पहली डेट पे करीब 48 पिटीशंस आ चुकी थी जिस दिन हमारा मैटर लिस्ट हुआ था। हमारी मैटर फाइल होने के बाद करीब 48 मैटर्स फाइल हुए थे और उस दिन कोर्ट ने यूनियन ऑफ india को नोटिस इशू किया था। उसके बाद जब सेकंड डेट लिस्ट हुई तब तक भी यूनियन ऑफ india ने कोई अपना रिप्लाई फाइल नहीं किया था और सेकंड डेट तक करीब 148 पिटीशंस फाइल हो चुकी थी, जिसमें से दो या शायद तीन पिटीशन ऐसी थी जो Citizenship Amendment Act के सपोर्ट में फाइल की गई थी। उसमें यह कहा गया था कि ये जो Citizenship Amendment Act है इसको कॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर किया जाए। तो मुझे लगता है कि वो जो भी हमारे वकील भाई हैं जिन्होंने पिटीशन फाइल करी थी, शायद किसी पॉलिटिकल मोटिवेशन की तरफ वजह से उन्होंने फाइल की हो, क्योंकि जो एक्ट आया है उसको ये कंसिडर किया जाता है कि वो कॉन्स्टिट्यूशनल है। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट उसको डिसाइड करेगा कि वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल है या नहीं है। तो करीब 148 पिटीशन पेंडिंग थी और उसमें भी सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्शन दिया है यूनियन ऑफ india को कि detailed reply to be filed within four weeks, चार हफ्ते का टाइम दिया सरकार को अपना जवाब देने का। और जो हमने इंटरिम रिलीफ मांगा था कि ये जो काला कानून आया है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल एक्ट है, इसकी एग्जीक्यूशन पे स्टे के लिए हम लोग ने कोर्ट को रिक्वेस्ट किया था, लेकिन कोर्ट ने ये कहा कि चार हफ्ते में जब सरकार अपना जवाब फाइल कर देगी तो उसके बाद जो पाँचवा हफ्ता होगा उसमें हम इंटरिम रिलीफ पे आपके आर्ग्यूमेंट सुनेंगे।
अ, सर, अ, मेरे पास, आपके पास भी अ, ये द गैजेट ऑफ india का जो हमारा बिल है सीए, वो सिक्स पॉइंट में हमारे पास है, लेकिन ये कानूनी भाषा है, शायद जो आम जनता होती है जो अ, वकालत से दूर रहती है, लॉ की उनको जानकारी नहीं है, तो ये अमेंडमेंट ऑफ सेक्शंस का इसमें दिया हुआ है, ये कानूनी भाषा है।
जी।
आम भाषा में अगर इन छह पॉइंट्स को मैं कहूँगी दर्शकों को सरल भाषा में अगर आप समझाना चाहें कि ये जो गैजेट ऑफ india से आया है सीए का बिल, सरल भाषा में अगर समझाना चाहें तो आप कैसे समझाएंगे?
देखिए, ministry of law and justice का जो मेन काम है, ये इनकी जो मेन बॉडी है, वो किसी एक्ट को उसको ड्राफ्ट करने में, उसको प्रॉपर फाइनलाइज करने में, प्रेसिडेंट से उसका साइन लेने में, उसके बाद फिर उसके एग्जीक्यूशन का पूरा ख्याल रखती है। आप जो सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन इसकी है वो आप देखेंगे लास्ट सेक्शन सिक्स जो है, मैं इसको पढ़ना चाहूँगा आपके व्यूअर्स के लिए। In the third schedule to the principal act in clause D, the following proviso shall be inserted, namely, provided that for the person belonging to Hindu, जो मैं आगे पढ़ने वाला हूँ वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, belonging to Hindu, Sikh, Buddhist, Jain, Parsi और Christian community in Afghanistan, Bangladesh और Pakistan, the aggregate period of residence और service of government of India as required under this clause shall be read as not less than five years in place of not less than eleven years. अब आपने यहाँ पे देखा कि मेन जो कॉन्सेप्ट है Citizenship Amendment Act का, जो bjp सरकार कहती है कि जो माइनॉरिटीज़ हैं, जो मैंने अभी कम्युनिटीज़ के नाम लिए, hindu, सिख, बुद्धिस्ट, जैन, पारसी और क्रिश्चियन कम्युनिटी, जो कि अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश में जिनको उनके रिलीजन या धर्म की वजह से प्रताड़ित किया जा रहा है, उनको हम भारत की नागरिकता देंगे, उनको उस बर्बरता से बचाने के लिए। लेकिन जब आप एक्ट पढ़ेंगे, सेक्शन वन से सेक्शन सिक्स तक जो गैजेट ये आपने मुझे दिया है, इसमें कहीं भी पर्सिक्यूशन वर्ड या प्रताड़ित वर्ड नहीं लिखा हुआ है। लेकिन bjp के जितने भी मिनिस्टर हैं वो सारे चैनल पे यही बोलते हैं कि जो पर्सिक्यूटेड माइनॉरिटीज़ हैं पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान, उनको हम प्रोटेक्शन देंगे और भारत की नागरिकता देंगे। लेकिन जब आप एक्ट पढ़ेंगे तो वर्ड पर्सिक्यूशन या फिर वहाँ पे उनके साथ जो अन्याय हो रहा है, इस तरह की कोई बात नहीं लिखी हुई है। और दूसरी एक टेक्निकल और कॉन्स्टिट्यूशनल लैप्स है इस एक्ट में, वो ये है कि आपने सिर्फ कंट्रीज़ को स्पेसिफाई किया है, बांग्लादेश, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, मतलब आपके हिसाब से बाकी जगह पे कहीं भी रिलीजियस रिलीजन के बेस पे पर्सिक्यूशन नहीं हो रहा। और फिर आपने एक डेट डिसाइड कर दी कि 2014 तक, मतलब 2014 के बाद जो परेशान होके आएंगे उन्हें आप नागरिकता नहीं देंगे। और अब जो सबसे कॉम्प्लिकेटेड चीज़ है इस एक्ट की, आपने ये एक्ट तो बना दिया लेकिन इसके रूल्स, प्रोसीजर वो सब आपने प्रॉपरली फ्रेम नहीं करे, क्योंकि ये एक्ट अगर आइसोलेशन में देखा जाए तो सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशन का वॉयलेट करता है।
यहाँ पे एक चीज़ मैं क्लियर कर, करना चाहती हूँ सर, मुझे भी नहीं समझ में आया। 2014 से उन्होंने कहा है, तो 2014 से लेकर जो बाद में भी आएंगे उनको नागरिकता दी जाएगी।
जो डेडलाइन है वो as far as my knowledge is concern वो 2014 तक है। हाँ, कि 2014 तक जिनको परेशान किया गया है वो उनको हम नागरिकता देंगे, लेकिन उसके बाद अगर कोई 2017 या 19 में आता है उसका क्या होगा? उसके लिए तो नागरिकता की कोई आपने बात नहीं करी। तो कोई भी जब एक कानून बनता है उसके प्रॉपर प्रोसीजर बनते हैं, जो प्रोसीजर भी कॉन्स्टिट्यूशन के मद्देनज़र रखते ही बनता है। अब आप दूसरी चीज़ इसमें ये देखेंगे, सरकार अब nrc और एनपीआर की बात कर रही है, नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजनशिप। आप देख चुके हैं कि nrc का प्रोसेस जब आसाम में शुरू हुआ तो वहाँ पे पूरे आसाम के लोगों को परेशानी हुई, कई आर्मी ऑफिसर्स, कई एक्स मिनिस्टर्स हमारे, कई एमएलए जिनको परेशान होना पड़ा और डिटेंशन सेंटर में उनको अपनी ज़िंदगी गुजारने के लिए मजबूर किया गया। आपने आज की भी न्यूज़ सुबह पढ़ी होगी कि एक हमारे हिंदुस्तानी सिटीजन ने सुसाइड कर लिया डिटेंशन सेंटर में, क्योंकि वो मानसिक तौर मानसिक तौर से उनका संतुलन बिगड़ चुका था डिटेंशन सेंटर में रहने की वजह से। और करीब आठ हज़ार करोड़ रुपए सरकार का वहाँ पे खर्च हुआ। उसके बाद सरकार को ये रियलाइज़ हुआ कि उस प्रोसेस से हमें कुछ हासिल नहीं हुआ। अब उन्होंने जो कंसर्न ऑफिसर थे जिनके ऊपर ये ज़िम्मेदारी थी कि वो एनआरसी की प्रोसेस करें, उनको भी उन्होंने वहाँ से ट्रांसफ़र करके मध्य प्रदेश के कैडर में ट्रांसफ़र कर दिया कि जो गलती सरकार से हुई है उसको और छुपाया जा सके। और अब ये फिर से दोबारा गलती कर रहे हैं कि पूरे हिंदुस्तान में उसको इम्प्लीमेंट कर रहे हैं। कोई भी जो नया कानून बनता है उसमें उसके बहुत सारे एस्पेक्ट देखे जाते हैं, सोशल, फाइनेंशियल, कॉन्स्टिट्यूशनल। कॉन्स्टिट्यूशनल पे भी ये एक्ट फेल होता है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर करता है, क्योंकि आर्टिकल 14 जो बात करता है कि रिलीजन के बेस पे किसी के साथ डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा। यहाँ अपने आपने सारी कम्युनिटीज़ के नाम रखे हैं लेकिन muslim कम्युनिटी का नहीं रखा है। सरकार को अगर ये एक्ट लाना भी था तो सिर्फ जो उन्होंने hindu, सिख, बुद्धिस्ट, जैन ये सब वर्ड यूज़ करें, यहाँ पे वो ये भी कर सकते थे परसिक्यूटेड रिलीजियस माइनॉरिटीज़, लेकिन just to defame a particular minority community in India इन्होंने इंटेंशनली यहाँ पे सारे रिलीजन के नाम लिखे हैं और muslim रिलीजन को या इस्लामिक
हाँ, क्योंकि उस हिसाब से तो अहमदिया जो सबसे ज़्यादा प्रताड़ित है वहाँ।
सबसे ज़्यादा प्रताड़ित हैं। और अगर आपको जो लोग प्रताड़ित हो रहे हैं उनकी बारे में इतना ही आप कंसर्न थे तो सिर्फ ये लिख सकते थे जिनको भी परेशान किया जा रहा है हम सबको भारत की नागरिकता देंगे, क्योंकि हमारे जो वेद हैं, जो हमारे भारतीय संस्कृति सभ्यता है, वो वसुधैव कुटुंबकम पे आधारित है कि पूरा ब्रह्मांड हमारा परिवार है। तो जब भारत की संस्कृति सारे ब्रह्मांड को अपना परिवार मानती है तो आप सिर्फ धर्म के आधार पर किसी के साथ नागरिकता देने या लेने का भेदभाव कैसे कर सकते हैं? और उसके बाद जो आप एनआरसी और एनपीआर की बात कर रहे हैं वो भी अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, क्योंकि सेंसस में तो पॉपुलेशन का कैलकुलेशन ऑलरेडी हमारे यहाँ होता है और उसमें ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की भी बाउंडेशन होती है कि जो भी डेटा सरकार ने कलेक्ट किया है ये किसी और एजेंसी के साथ शेयर नहीं होगा। तो मेरा ये अप्रीहेंशन है, हो सकता है मैं गलत भी हूँ, लेकिन एज अ लॉयर पंद्रह साल मुझे वकालत करते हुए हो गए हैं, मैंने लॉ पढ़ा है, पीजी फिर delhi से किया है, कि ये जो सरकार एनआरसी और एनपीआर का नया फॉर्मूला लेके आ रही है इसमें ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की बाउंडेशन नहीं है। तो ये प्रोफाइलिंग हो रही है सिटीजन्स की कि कौन muslim है कौन hindu है। जैसा कि आपने देखा कि आजकल रिलीजन के आधार पे कई बार हमारे हिंदुस्तान में दंगे हुए हैं, लोगों को पहचान पहचान के कि ये दुकान hindu की है, ये मुसलमान की है, उसको तोड़ा जाता है। तो ये एक गलत प्रेसिडेंट सेट करेगा और जो हिंदुस्तान की माइनॉरिटी हैं वो अपने आप को सच्चे मन से हिंदुस्तानी मानते हैं, सच्चे मुसलमान हैं और सच्चे हिंदुस्तानी हैं, क्योंकि इस्लाम रिलीजन भी वतन परस्ती को आधा ईमान बताता है। भगवान राम को भी हम इमाम हिंद का खिताब देते हैं। आपने खुद अलामा इकबाल साहब को पढ़ा होगा कि उन्होंने भगवान श्री राम को इमाम हिंद कहा था। तो अब अगर आप पल पल हमारी जो सभ्यता के हिसाब से अगर हमारी हिंदुस्तानियत या हमारी भारतीयता को टेस्ट करेंगे तो ये हमारे लिए नहीं पूरे हिंदुस्तान के लिए खतरा है। एक और जो नैरेटिव बिल्ड किया जा रहा है वो ये किया जा रहा है कि ये सिर्फ एक्ट का विरोध जो है इसे मुस्लिम्स कर रहे हैं, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ हमारे हिंदुस्तान की पैंतीस यूनिवर्सिटीज़ ऐसी हैं जो कि इस काले कानून के ख़िलाफ़ खड़ी हुई हैं और इस मुल्क हिंदुस्तान में मुसलमानों की लड़ाई हमेशा हमारे hindu भाई बहनों ने लड़ी है। वो आज भी इस लड़ाई में हमारे साथ कंधे से कंधा मिला के खड़े हुए हैं और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़, हिंदुस्तान के जो भी मुस्लिम्स हैं, इन्होंने हमेशा हिंदू लीडर्स को अपना लीडर माना है और हमने जिन्ना की फ़िलासफ़ी को और पाकिस्तान के कॉन्सेप्ट को पहले ही नकारा था और गांधी जी के वादे पे हमने हिंदुस्तान पे रहने का फैसला लिया था। तो हम लोग बाई चांस नहीं, बाई चॉइस हम लोग हिंदुस्तानी हैं और इस्लाम है और हम सच्चे देशभक्त हैं। यही मैं आपसे कहना चाहता
सर, अभी कुछ दिन पहले जो है एक बहुत मुद्दा बहुत गरमाया, वो है ब्रेग्जिट से पहले यूरोपीय संसद में जो निवर्तमान ब्रिटिश एमईपी हैं शफ़ाक मोहम्मद ने सीए के खिलाफ वहाँ पर एक बिल पारित करवाने की कोशिश की जिसमें वो नाकाम रहे। तो आपको क्या लगता है उस नाकामी के पीछे क्या ये भारतीय कूटनीतिक जीत है या वो मोहम्मद साहब की हार है? शफाक मोहम्मद।
हूँ। देखिए, जीत और हार का फैसला मैं तो डिसाइड नहीं करूंगा, लेकिन देखिए बात होती है इंटेंशन की। आज अगर एक करोड़ लोग कोई गलत बात का सपोर्ट कर रहे हैं और उस उनके अगेंस्ट में सिर्फ एक बंदा सच बात का सपोर्ट कर रहा है तो हमें उसका सपोर्ट करना है। आप जानते हैं कि एक एग्जांपल मैं देना चाहूँगा एज ए लॉयर, तो मैं केसेस का एग्जांपल आपको दे सकता हूँ। आसाराम बापू के लिए उनके लाखों करोड़ों भक्त सड़कों पे आए थे कि उन्होंने कोई ऑफेंस नहीं किया, लेकिन सिर्फ एक जो महिला थी, जो विक्टिम थी, उसके कहने पे उन्हें जेल भेजा गया। तो बात यहाँ पे इंटेंशन की है और आपकी सोच की है, सही और गलत की बात नहीं है। ये अब हम सुप्रीम कोर्ट में पिटिशन फाइल करी, हो सकता है हम हार भी जाएँ, तो इसका मतलब ये नहीं है कि अब हमारी हार है, ये तो फिर पूरे हिंदुस्तान के संविधान की हार है कि ये काला कानून अगर रह गया तो हमारा कॉन्सेप्ट ऑफ india ही ख़त्म हो जाएगा।
एक आखिरी सवाल सर, अब आखिरी सवाल पर मैं आती हूँ। और जो 30 जनवरी को 2020 में जो अभी मामला हुआ, jamia के बाहर protest कर रहे लोग थे और एक व्यक्ति जिसका नाम बताया जा रहा है और आधिकारिक रूप पर उसकी पुष्टि भी हो गई है कि गोपाल शर्मा नाम का युवक था और उसने जो है बंदूक से फायरिंग कर दी। सर, उस केस में जो अभी वो पुलिस की गिरफ्तारी में है और रिमांड पर भी है, उस केस में अगर वो नाबालिग साबित हो जाता है तब क्या-क्या प्रावधान है और फिलहाल जो उसने कृत्य किया है उसको लेकर क्या-क्या प्रावधान है?
देखिए, जिस भी लड़के ने ये गलत काम को अंजाम दिया है, मैं उससे सिंपैथी रखता हूँ। सिंपैथी इसलिए रखता हूँ क्योंकि जो हमारे पॉलिटिशियंस हैं, सीनियर लीडर्स हैं, वो हमारी यंग जनरेशन को ख़राब करने का जो प्रयास कर रहे हैं, ये मुकम्मल नहीं हो पाएगा। क्योंकि आपने देखा कि वो बंदा, वो लड़का गन लेके ओपन जगह पे जो पीसफुल प्रोटेस्टर थे उनके ऊपर पॉइंट आउट करके खड़ा हुआ था, लेकिन jamia के किसी भी स्टूडेंट ने उसको मारने की या लिंच करने की कोशिश, अटेम्प्ट भी नहीं किया। तो ये बात साबित करती है कि हम अपराधी को ख़त्म करने पे विश्वास नहीं रखते हैं, हम अपराध को ख़त्म करने में विश्वास रखते हैं। और वो उस बच्चे को जिन लीडर्स ने भी भेजा है jamia में, ये वो बात अच्छी तरह से जानते थे कि इसके ऊपर अटैक होगा और फिर इसकी अगर लिंचिंग होती है तो उसका पूरा फ़ायदा bjp सरकार को मिलेगा। लेकिन उनके इस मंसूबे पे वहाँ के जो पीसफुल प्रोटेस्टर थे, स्टूडेंट्स, उन्होंने पानी फेर दिया है। उनको ये बात अच्छे तरह से पता थी कि ये वहाँ पे फायर करेगा, लोग इसको मारेंगे, पीटेंगे और इसकी जान भी जा सकती है। तो उसके लाल खून से जो लोगों में एक भय व्याप्त होगा उसका पूरा फ़ायदा bjp को मिलेगा। लेकिन उनकी ये साजिश नाकाम हो चुकी है क्योंकि हिंदुस्तान का जो भी नागरिक है, वो हिंदू हो, muslim हो, सिख हो, ईसाई हो, वो bjp की इस ध्रुवीकरण की राजनीति को अब समझ चुका है।
और मुझे लगता है कि आगे आने वाले चुनाव जो भी आएंगे उसमें bjp सरकार की जीत कभी नहीं होगी।
कानूनी धाराएं क्या लगेगी अगर वो नाबालिग भी होता है तब पर भी, कुछ इसके बारे में अगर कोई जानकारी।
देखिए, जुवेनाइल जस्टिस एक्ट के अकॉर्डिंग उनका जुवेनाइल बोर्ड में प्रोसिक्यूशन होगा और जो एक टर्मिनोलॉजी है, अगर कोई बालिग आदमी कोई अपराध करता है तो उसको एक्यूज बोलते हैं, और जब वो जुवेनाइल होता है तो उसको बोलते हैं juvenile in conflict with law. Trial उनका होगा लेकिन उन्हें करेक्शन होम में रखा जाएगा। ट्रायल जैसा होता है वैसे ही होगा, लेकिन वो जुवेनाइल जस्टिस बोर्ड में होगा। जुवेनाइल जस्टिस बोर्ड के जो जजेस रहते हैं वो इस तरह के जो माइनर्स हैं जिन्होंने क्राइम किया है उनको डील करने में वो कॉम्पिटेंट रहते हैं और उनको प्रॉपर उस चीज़ की ट्रेनिंग दी जाती है। लेकिन कन्विक्शन के बाद उनको तिहाड़ जेल में ना रख के, सीनियर जो बालिग कैदी उनके साथ ना रख के उनको करेक्शन होम में रखा जाएगा कि उनको समाज की मेन धारा से, मुख्य धारा से वो लोग जुड़ें, क्योंकि भटके हुए हैं, तो उनको वापस समाज की मुख्य धारा में लाने का काम किया जाएगा।
ये थे हमारे साथ Advocate Ehtesham Hashmi सर, और आशा करते हैं इस वीडियो के बाद जो थोड़ा बहुत CAA को लेकर, nrc को लेकर, अ, मन में संशय है वो दूर हो जाएगा। और बहुत ही, अ, बेहतरीन बातचीत यहाँ पर हुई। The Sunday post पर बने रहिए और देखते रहिए हमें यूट्यूब चैनल पर।